नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों, आज का वीडियो हमारा Electrical Drawing पर है और ये Electrical Drawing का Part 9 है दोस्तों, ये जो आप Circuit Diagram देख रहे हैं इन सभी Circuit Diagram को हमने Electrical Drawing Part 6, Part 7 और Part 8 में Draw किये थे दोस्तों, ये आप इस Circuit को आच्छे से समझना चाहते हैं कि किस बगा से इसको Draw किया गया है और ये कैसे काम करेगा तो आप Electrical Drawing के Part 6, 7 और 8 इन सभी वीडियो को जरूर देख लीजेगा दोस्तों, आज की वीडियो में हम इसी Circuit में थोड़ा सा Modification करेंगे क्या Modification करेंगे दोस्तों, देखिए ये जो हमने Control Circuit Draw किये थे इसमें हमने केवल एक ट्रीप Indication Lamp का Connection किये थे तो यहाँ पे हम On Indication Lamp और Off Indication Lamp का भी Connection करेंगे तो यहाँ पे जो हमने Circuit Diagram Draw किये थे उसमें हमने तीन हुटर का उप्यो किये थे यानि कि Fan I के लिए अलग शुटर था Fan Two के लिए अलग शुटर उप्यो किये थे और जो हमारा Pump था उसके लिए अलग सा एक शुटर उप्यो किये थे ठीक है? यहाँ पे हम क्या करेंगे कि जो हमारा तीनों Motor है उन तीनों मोटर के लिए केवल हम एक hooter का उप्योग करेंगे ठीके और उस hooter को reset करने के लिए एक reset पूस बटन का भी उप्योग करेंगे ठीके दोस्तों दोस्तों आज के वीडियो के द्वारा जो मैं आपको circuit diagram ड्रो करके दिखाने जा रहा हूँ वो सरकित बहुती उप्योग आती है ठीके दोस्तों तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा और यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज इस वीडियो पर लाइक, सेर और कॉमेंट जरूर कर दीजेगा ठीके और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को स छेए और जो हमारा इंडीकेशन लेंप है उसके लिए उसके लिए कंटरों 17 स्प्लाइ के सरक करने ना परता है तो जो हमारा इंडीकेशन लेंप इसको सीधाई न्यूटल सप्लाई के सार कनेक कर देते हैं ठीके दोस्तों तो यह जो हमारा इंडिकेशन लेम थे इनको मैंने न्यूटल सप्लाई के सार कनेक कर दिया दोस्तों इन दोनों इंडिकेशन लेम को पाउर सप्लाई देने के लिए हम एक वायर को यहां से जोरके ले कि जाएंगे ठीके दूस्तों तो मैं क्या करता हूं इस वायर को थोछा सा आघे बाण देता हूं ठीके दोस्तों जो Canal घbad टीके दोस्तों अब इन दोनों indication lamp को में饭 और ठीके तो में क्या करता हूं यह जल जाएंगे क्यों जलेंगे क्योंकि यहां पर हमने कोई भी इंटरलोकिंग नहीं लिया ठीक है तो यहां पर हम सबसे पहले क्या करते हैं इन दोरे indication lemp का नाम लीख देते हैं जिससे कि कोई confusion नहों आप लोगों को ठीक है तो मैं क्या करता हूँ यहां पर इनका नाम लीख देता हूँ तो green indication lemp हमारा क्या होगा OFF के लिए तो जो हमारा green indication lemp था वो OFF के लिए उप्यों करेंगे ठीक है और जो हमारा red indication lemp है हो हमारा on indication lambe हो जागा, तो दोस्तों, तो दोस्तों, मैंने यहाँ पर green education lambe को off के लिए उपयोग कर लिया, और red indication lambe को on के लिए, ठीक है, यहाँ पर मैंने इनका नाम लिख दिया हूँ, abब हमें इनका interlocking करना है, तो जो हमारा green indication lambe है, वह off के लिए है, यानि कि हमारा जो fan 1 है यदि वो off रहता है तो ये indication लेम जलना चाहिए ठीक है तो दोस्तों ये जो हमारा fan 1 है ये off रहेगा तो क्या होगा ये वाला contactor जो है वो भी off रहेगा तो इस contactor का हम क्या करेंगे ये ये जो हमारा contactor है वो power contactor है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो power contactor था उसमें केवल दो और ये यहां पर ये जो हमारा man contactor था उसके उपर में add-on block लगा दूँगा और add-on block लगाने पर हमें ये जो हमारा contactor था इसके उपर मैंने add-on block लगा दिया एक add-on block लगाया और एक add-on block लगाया अब जो हमारा off indication लेंब था इसमें आगे हमें add-on block लगाया तो यहाँ पर हमारा जो एस वो किससा है तो यहां पर नाम औलडी लिखा हुआ है के दर्शेंर्य कि दरीक है वह besi gende Here we've हमने nc contact का इसलिए उप्योग किया क्योंकि यदि हमारा यह contact off रहता है उस condition में क्या हो दोस्तों देखिए यह जो हमारा nc contact है वो power supply को आगे flow होन देगा ठीक है और power supply यहां से flow होते विए इस indication लेंब को आप जो हमारा ओन इंडिकेशन लेंब इसमें हम एन नो कोंटेक्ट का उप्योग करेंगे यह जानि कि इस लो नहीं हो पाएगा जब तक हमारा यह वाला इंडिकेशन लेंब और यह इंडिकेशन लेंब ओन होता है तुरंती यह ओफिस्पाज से हम इंडिकेशन लेंब का कनेक्शन करते है तुर्फिया हम क्या करेंगे फैन टुख के सरकिट में और जो मारा अप उसके सरकिट में भी डूख करेंगे तुर्फिया यहां पर क्योप्य Eğer सब्सक्राइब कर देता हूं ठीक है दोस्तों जिससे कि हमारा समय बच जाए तो दोस्तों यहाँ पे हमने फेंटू के लिए भी फिन का क्नेक्शन करते हैं तो हमने यहां पर क्रेंट कर दिया और यहां हमने NONC contact जो use किये थे वो हमारा K3 का हो जाएगा ठीक है यह जो हमारा K3 contactor है वो हमारा pump को on करने वाली power contactor है ठीक है इसके उपर हमने addon block को लगा कर NONC contact का उपियो किये थे ठीक है दोस्तों दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो पे कम से कम 200 लाइक कर दीजिएगा दोस्तों यदि इस वीडियो पे 200 लाइक आते हैं तो मैं यह समझूँगा कि मैं जो आपको explain करना है वो आपको अच्छे से समझ में आरा तो प्लीज लाइक और कमेंट करना ना भूलिएगा चलिए दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं अब देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने fan 1 के लिए एक अलग यहाँ को बड्रोग करना पड़ेगा दोस्तों यहां पर हमारे पास में इस पेस नहीं बचा कि मैं हूटर के लिए control circuit को ड्रोग करूँ ठीक है तो इसके लिए क्या करूँगा कि एक अलग से page लिए ठीक है तुम्य क्या करुंगा page number four में paste कर दूँगा ठीक है दोस्तों ये हमारा page number नुम्बर three से आ रिए ठीके दोस्तों यहां पे हमें क्या करना है दोस्तों कि जो इतने भी हुटर हमने इप्यों किया थे उसको हम यहां से कोपी करके कट कर देंगे और इसको सीदे ही हमारा जो यह सरकी इपेस्ट कर देते हैं ठीके अब इसको हम सीधे ही हमारा जो page number 4 है उसमें paste कर देंगे ठीक है अब देखिए यहाँ पर हमारे पास तीन अलग-अलग hooter है ठीक है तो यहाँ पर हमें केवल एक hooter का उप्योग करना है ठीक है तो मैं इन दू hooter को delete कर देता हूँ अब हमारे पास से connection करेंगे दोस्तों देखिए यहाँ पर हमारा जो hooter था उसको neutral supply से direct connect कर दिया ठीक है अब हमें इस hooter में face supply पहुचाना है face supply में हम interlocking उप्योग करेंगे ठीक है अब देखिए यहाँ पर इन तीनों मोटर में से को भी एक मोटर यादी हमें अलाम जेटनेट करना है ठीक है तो इसके लिए हम क्या करेंगे जितने भी एनो कोनटेक है यानि कि यह वाला एनो कोनटेक और यह वाला एनो कोनटेक इन तीनों को parallel में connect करेंगे ठीक है दोस्तों मैं इसको थोड़ और यहां पर कर देता हूँ, अब देखिये, यहाँ यहां पर यहां पर देखिये, यहां पर throughout this record यहां पर डिखिये यहां 15 contacter है यहां कि यहां तो यहां से एक वायर को करने करके इस टर्मिनल के सरक्नेक कर दूँगा ठीक है इसे प्रकास से इन दोनों फॉटर में चल जाएगा और यदि हमारा मोटर होता है तो यहां से फ्लो होते हुए इस शूटर में चल जाएगा और यदि हमारा pump trip होता है, तो यहां से power supply इस hotear में चल जाएगा, और जो हमारा हotear होटर है वो alarm करने लएगा, तो तब तक हमारा हotear होटर अलाम करेगा यानि कि हम मोटर को reset नहीं करना चाहते हैं यानि कि यह जो हमने ओवल और रिले लगाय थे उसको reset नहीं करेंगे हमें केबल इस hooter को बन करना है तो इस hooter को reset करने के लिए हमें अलग से circuit diagram को डोग करना पड़ेगा तो इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों देखिए यहाँ पर हमें एक auxiliary contractor का उपियोग करना पड़ेगा तो यहाँ पर हमारे पास में यह auxiliary contractor था तो मैं इसको यहाँ से copy कर लेता हूँ ठीके दोस्तों और इस circuit में पेस्ट कर दूँगा ठीके यहाँ पर हमारे पास auxiliary contractor आ गया ठीके अब इसको हम circuit diagram में connect कर देंगे यानि कि मैं इसको neutral supply के सर कनेक कर दिया ठीके यह जो हमारा auxiliary contractor का A2 terminal होता है उसको हमें neutral supply देना पड़ता है और A1 terminal पे फेस supply देना पड़ता है ठीके अब हमें इसमें फेस supply पहुचाना है ठीके दोस्तों तो मैं क्या करूँगा यहाँ से power supply ले जाके A1 terminal पे दे दूँगा ठीके तो यह जो हमारा auxiliary contractor था इसको हमने power supply दे दिया यानि कि directly power supply दे दिया अब दीए यह जो हमारा circuit था इसको हमें interlock करना है ठीके यानि हमें इसको reset करने के लिए भी circuit diagram को डो करना है ठीके तो मैं क्या करूँगा कि यह जो हमने auxiliary contractor लगाए थे इसका NC contact इस circuit में उपियो करूँगा ठीके दोस्तों तो यह जो हमारा auxiliary contractor है इसमें केवल एक NC contact है एक 30 number terminal और 42 इस page numbers factor तॉ इसको मैं यहां कोपी कर लेता हूं और कपी कर करके इस uhुठैक में पेस्ट कर लिता हूं तो दोस्तों यह हमारा NC contact हो गया ठीक इसको हमें क्या करना है इस voter के circuit में कनेक करना है तो मैं इसको क्या करते हैं यहां चे हमिः की साथ किस्ट का यहां पर अन्षेक्टर का है तो इसको भी लिख देते हैं यहां पर हम लिख देंगे के ब्लम हमेसे पता चल जाए यह जो ऌंफ 144 ह fid कर देंगे थैके थित्रों दोस्तों अब यह जो हमारा अनु पुस बटन. इसको थे जो हमांने तो हम whereby at No.f बटन लिख दिया भी हैब देखिये यह जो हमारा अजलाडी केक्टर इसको होल्ड करने के लिए यहाँ पे हमें होल्डिंग सीर्किट भी बना पड़ेगा तो यह जो हमारा अजलाडी कॉन्टेक्टर हैब इसकाNo are contact हम यहाँ में कर देंगे ठीक है तो इसका connection कर देता हूं तो दोस्तों यह जो हमारा एनो contact है इसको हमने इस पूस्विदन के parallel में connect कर गए ठीक है दोस्तों अब देखिए दोस्तों यह जो हमारा power supply सीधे आगे flow हो जाए और flow होते हुए इस हूटर में चली आगके अब जो हमारा हुटर है वह alarm करने लगेगा ठीक है अब देखिए यहां पर हमने एनो पूस्व बटन उपियों कि आप और यहां पर हमने एनो contact है वो change हो जाएगा यानि कि NC से NO बन जाएगा यानि कि इसका power supply जो है वो break हो जाएगा यानि कि इसका circuit break हो जाएगी break होने पे क्या होगा इसमें power supply नहीं जा पाएगी और जो हमारा hootet है वो alarm करना burn कर देगा ठीक है अब ही देखिए यहाँ पर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा दोस्तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा दोस्तो यदि वीडियो पर लाइक शेर और कॉमेंट कर दीजेगा और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सस्क्राइब ने किया है तो सस्क्राइब कर दीजेगा इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद